तो आज मैं सरवाइव करने वाला हूँ पूरे के पूरे 100 डेज, वो भी एक इच्छाधारी नागिन बनकर, यानी कि मैं जिसको मारूंगा उसका रूप धारण कर सकता हूँ। तो आज हमारा टारगेट रहेगा कि माइनक्राफ्ट के दोनों खतरनाक बॉस यानी कि विदर और एंडर ड्रैगन को मार के उनका रूप धारण किया जाए, और आखिरी में आपको एक विदर और एंडर ड्रैगन की फाइट भी देखने को मिलेगी। तो क्या हम ऐसे वर्ल्ड में 100 डेज सरवाइव कर पाएंगे, वो भी हार्डकोर में? जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो स्टार्ट करते हैं। तो डे वन को स्पॉन होते ही सबसे पहले मैंने कुछ लकड़ियां काटी, अपने लिए एक पिकेक्स और एक एक्स को बना के सीधा आगे बढ़ गया, क्योंकि सबसे पहले मुझे अपनी शक्तियों का टेस्ट करना था। तो सबसे पहले मैंने एक सुअर को मार दिया, जिससे मैं भी सुअर बन चुका था, लेकिन हमारे सुअर भैया थोड़े कम दिलदार थे। और उसके बाद एक सुअर ने दूसरे सुअर को मार दिया, और उसके बाद मुझे यहाँ पे एक हॉर्स भी दिख रहा था, जिसको मार के मैं भी एक हॉर्स बन गया। मारा तो मैंने ब्लैक हॉर्स था, ये वाइट कैसे बन गया, इनके अलग ही सीन है। लेकिन हमारे हॉर्स भैया कुछ ज्यादा ही दिलदार थे। और उसके बाद मैंने एक गाय को मारा, उसके बाद मैं भी गाय बन गया। काफी मस्त चीज है ये भी। उसके बाद मैं सोच रहा था कि गाय तो शायद घास खाती है, तो मैं घास खाने लगा, पर खा नहीं पाया। और अब मुझे अपनी शक्तियों का इस्तेमाल थोड़ा सा और करना था, तो उसके बाद मैं एक भेड़ को मार के खुद भी भेड़ बन गया, लेकिन मजा नहीं आया। और उसके बाद मैंने काफी सारी वूल कलेक्ट करी और अपने लिए एक बेड बनाया और सीधा चला गया माइनिंग के लिए। लेकिन हमारे हॉर्स भैया को कुछ ज़्यादा ही जगह चाहिए। और उसके बाद मैंने थोड़ा सा स्टोन माइन किया, जिससे मैंने अपने लिए एक फर्नेस बनाया और थोड़ा सा खाना पकाया और दोबारा से अपनी माइनिंग को कंटिन्यू किया। और उसके बाद मैंने अपने लिए कुछ स्टोन के टूल्स बनाए, लेकिन हमारे हॉर्स भैया कुछ ज़्यादा जगह ले रहे थे। तो उसके बाद मैं सीधा बाहर निकल आया, अपने लिए थोड़ा सा खाना जमा किया। लेकिन हमारी मुर्गी के पास तो बहुत ही कम जान थी, बेचारी बहुत नाजुक थी। और उसके बाद यहाँ पे रात हो चुकी थी, लेकिन हमारे हॉर्स भैया कुछ अलग तरीके से सो रहे थे। और सुबह उठकर मैं सीधा चला गया माइनिंग के लिए, जहाँ पर मुझे एक केव दिखी और हमारे स्वागत के लिए यहाँ पे स्केलेटन भैया आ चुके थे, जिनको मारने के बाद मैं भी स्केलेटन भैया बन गया। लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज़ भूल गया था कि स्केलेटन भैया को धूप से एलर्जी है। तो उसके बाद जैसे तैसे मैंने अपनी जान बचाई, और अपनी जान बचाने के बाद मैंने इस केव को एक्सप्लोर किया, जहाँ पर मुझे काफ़ी सारा आयरन मिल चुका था। और उसके बाद मुझे यहाँ पे एक स्पाइडर भाई साहब मिले, जो कि हमको कुछ भी नहीं कह रहे थे, तो मैंने उनके साथ एक सेल्फी ले ली। और उसके बाद और अब मैं दीवारों पे भी चढ़ सकता था, लेकिन स्पाइडर का रूप मुझे कुछ खास पसंद नहीं आया, तो मैं दोबारा से स्केलेटन भैया बन गया और अपनी माइनिंग को कंटिन्यू किया, जहाँ पर मुझे काफ़ी सारा कोल और आयरन मिल चुका था। और अब मैं यहाँ पे केव्स का राजा बन चुका था। हमें क्रीपर भाई साहब भी कुछ नहीं कह रहे थे।
जो कि सबसे खतरनाक होते हैं। तो अब मैं सोच रहा था कि केव्स ही अपना घर बन चुका है, लेकिन हम केव्स में ज़्यादा देर तक नहीं रह सकते थे। तो उसके बाद मैंने अपनी माइनिंग को फिर से कंटिन्यू किया, जहाँ पर मुझे काफ़ी सारा आयरन मिल चुका था। और उसके बाद मैंने अपने आयरन को स्मेल्ट किया, जिससे मुझे आयरन इंगट मिल चुके थे। और उसके बाद मैंने कुछ आयरन के टूल्स बनाए और अपनी माइनिंग को फिर से कंटिन्यू किया। और थोड़ी सी माइनिंग करने के बाद मुझे यहाँ पे अपने भाई लोग मिले। सोच तो मैं यही रहा था कि अपने भाई लोग हमें मारेंगे, पर हमारे भाइयों ने हमें कुछ भी नहीं कहा, लेकिन सोने नहीं दे रहे थे। और मैं बिल्कुल नहीं चाहता था कि हमारे भाई लोगों की संख्या कुछ ज़्यादा बढ़ जाए। तो उसके बाद मैंने उनका स्पॉनर तोड़ दिया और उनकी चेस्ट से मुझे यहाँ पे थोड़ा बहुत कूड़ा मिल चुका था, जिसको कलेक्ट करने के बाद मैं सीधा सोने चला गया। और उसके बाद मैंने अपनी माइनिंग को फिर से कंटिन्यू किया, जहाँ पर मुझे काफ़ी सारा कोल, आयरन, गोल्ड और रेडस्टोन जैसी काफ़ी सारी चीज़ें मिल चुकी थी। लेकिन डायमंड भाई साहब बहुत ज़्यादा घमंडी हैं, कभी मिलते ही नहीं है। और उसके बाद मैंने अपने आयरन को स्मेल्ट किया, जिससे मुझे काफ़ी सारा आयरन इंगट मिल चुका था, जिससे मैंने अपने लिए एक आयरन का आर्मर बनाया और अपने आप को फुल्ली आयरन में कवर कर लिया। और काफ़ी दिनों की मेहनत के बाद फाइनली मैं इस केव से बाहर निकल आया। और इस बार मुझे सूरज की किरणों ने कुछ भी नहीं कहा, तो मैंने अपनी टोपी उतार दी, पता नहीं क्यों। और थोड़ा सा सबक सीखने के बाद मैंने अपनी टोपी को फिर से पहन लिया, जलना जरूरी नहीं था यार। और उसके बाद मैं सीधा आगे बढ़ गया, लेकिन हमारे हॉर्स भैया का सोने का स्टाइल कुछ अलग ही है। और काफी देर भटकने के बाद फाइनली मुझे यहाँ पे एक विलेज मिल चुका था, जहाँ से मैंने काफी सारा खाना खाया, पर खाना पता नहीं क्यों पेट में नहीं गया, हमारी जेब में आ चुका था। और उसके बाद मैंने पूरा विलेज को लूटा, जहाँ से हमेशा की तरह इस बार भी कुछ नहीं। और उसके बाद मुझे यहाँ पे गोलम भैया मिले, जिनको मैंने मारने की कोशिश तो करी, बदले में वो एक ऐसा फटका मारा हमारी आधी जान निकल चुकी थी। पर जैसे तैसे मैंने गोलम भैया से अपना बदला ले लिया। और उसके बाद मैं भी गोलम भैया बन चुका था। और उसके बाद मैंने थोड़ा सा आयरन खाने का सोचा, पर पता नहीं क्यों मैं आयरन खा नहीं पा रहा था। और ना चाहते हुए भी मुझे नॉनवेज खाना खाना पड़ा, जिसने मुझे बीमारी लगा दी। और उसके बाद मैंने अपने लिए काफ़ी सारा खाना जमा किया। और उसके बाद मुझे यहाँ पे कुछ लोग दिखाई दिए और अब मैं एक विलेजर भी बन चुका था। तो अगर मैं भी विलेजर बन गया तो हमारे अंकलों को बचाएगा कौन? तो उसके बाद मैं फिर से गोलम भैया बन गया, लेकिन हमारे गोलम भैया कुछ अलग तरीके से चलते हैं। और उसके बाद मैं दोबारा से माइनिंग के लिए चला गया, लेकिन हमारे गोलम भैया बीच में अटक गए। और बाहर आते आते यहाँ पे रात हो चुकी थी। तो अब मैं सोच रहा था कि सारे ज़ॉम्बीज हमसे डरेंगे, लेकिन ये ज़ॉम्बी हमसे डरने की बजाय हमसे पंगे ले रहे थे। तो थोड़ी सी मार पिटाई करने के बाद मैं भी ज़ॉम्बी बन गया। और अब मैं सोच रहा था कि ज़ॉम्बी ज़ॉम्बी भाई भाई, पर ये रिश्ता शायद इनको पसंद नहीं आया, जिसकी वजह से इनको अपनी जान गंवानी पड़ी। और सुबह उठने के बाद मेरा काम था अपने अंकलों की रक्षा करना, पर एक थप्पड़ मैंने उनको भी मार दिया। और उसके बाद मैंने काफ़ी सारा सीड्स जमा किया और चालू किया अपने लिए एक फार्म बनाना।
और अपना फार्म बनाने के बाद मैं दोबारा से चला गया माइनिंग के लिए, जहाँ पर मुझे एक एंडर भैया मिले जो कि हमसे भड़क ही नहीं रहे थे। मैंने काफ़ी देर कोशिश करी पर वो नाराज़ होके हमसे चले गए, पता नहीं क्यों। और मैंने सारा गुस्सा अपने भाई पे उतार दिया। और उसके बाद मैंने अपनी माइनिंग को फिर से कंटिन्यू किया और काफ़ी देर माइनिंग करने के बाद फाइनली मुझे यहाँ पे डायमंड मिल चुके थे। तो यहाँ से मुझे पूरे के पूरे 6 डायमंड मिले, जिनको कलेक्ट करने के बाद मैं सीधा आगे बढ़ गया। और काफ़ी देर माइनिंग करने के बाद फाइनली मुझे यहाँ पे एक माइन शाफ्ट भी मिल चुकी थी, जहाँ पर मुझे एक बैट मिला, जिसको मारने के बाद मैं भी बैट बन चुका था। लेकिन ये रूप मुझे कुछ पसंद नहीं आया। और अपने भाई को हाई बोलने के बाद मैंने चालू किया इस माइन शाफ्ट को एक्सप्लोर करना, जहाँ पर मुझे एक चेस्ट मिली जिसमें से कूड़े वाली बुक मिली थी। और दूसरी चेस्ट में से मुझे यहाँ पे एक डायमंड मिला और कुछ पंपकिन सीड्स मिले, जिनको कलेक्ट करने के बाद मैं सीधा आगे बढ़ गया। और उसके बाद मुझे यहाँ पे 2 चेस्ट और मिली, जिसके अंदर सिर्फ कूड़ा और कूड़ा ही था, जिसको मैंने अपनी जेब में भर लिया। और उसके बाद मुझे यहाँ पे एक और चेस्ट मिली, जिसके अंदर से मुझे एक बुक मिल चुकी थी जिसमें फ्लेम लगी हुई थी और जिसको चुरा के मैं सीधा आगे बढ़ गया। और स्केलेटन भैया बनने के तो सिर्फ मजे ही मजे हैं, कोई कुछ कहता ही नहीं है। और उसके बाद मुझे यहाँ पे कुछ डायमंड मिले, जिनको कलेक्ट करने के बाद मैं सीधा आगे बढ़ गया। और चेस्ट में से तो सिर्फ हमेशा कूड़ा ही मिलता है। और पूरी छानबीन करने के बाद माइनशाफ्ट से मुझे ज़्यादा कुछ खास मिला नहीं, तो उसके बाद मैं सीधा बाहर चला आया। रास्ते में हमें क्रीपर भैया ने फिर से दर्शन दिए, जिनको मारने के बाद मैं सीधा बाहर निकल आया। और बाहर आते ही मैं गोलम भैया फिर से बन गया, दुगनी पावर रखते हैं गोलम भैया। और उसके बाद मैंने अपने लिए कुछ खाना बनाया, कुछ डायमंड के टूल्स बनाए और अब बारी थी इस डेजर्ट को एक्सप्लोर करने की। तो उसके बाद मैं हॉर्स के ऊपर हॉर्स,
वाह क्या सीन है।
ये कुछ अलग ही सीन लग रहा है। और उसके बाद मैं सीधा निकल गया इस डेजर्ट को एक्सप्लोर करने के लिए। और काफ़ी देर भटकने के बाद फाइनली मुझे यहाँ पे एक विलेज मिल चुका था। और हमारा हॉर्स कहाँ चला गया, जहाँ से मैंने काफ़ी सारा खाना चुरा लिया। और डेजर्ट वाली वीडियो में मुझे ये बिल्कुल नहीं पता था कि इसे तबेला बोलते हैं, तो मैंने यहाँ के सभी जानवरों को आज़ाद कर दिया, तबेले से भी और इस दुनिया से भी। और पानी में तैरने के लिए इससे अच्छा कोई ऑप्शन नहीं हो सकता। तो उसके बाद मैं स्क्विड बन के सीधा आगे बढ़ गया। वैसे मछली बनना भी अच्छा है, लेकिन हेल्थ बहुत कम थी, तो उसके बाद मैं स्क्विड दोबारा से बन गया। और यहाँ पे रात हो चुकी थी, तो उसके बाद मुझे पानी के अंदर ही सोना पड़ा। लेकिन इनके हाथों में जान बिल्कुल नहीं थी, एक बेड नहीं टूटा इनसे। और पीछे से हमें किसी ने धप्पा कर दिया, जिसकी वजह से मुझे हॉर्स फिर से बनना पड़ा। और अपना बेड वापस लेके मैं सीधा आगे बढ़ गया। और यहाँ पे मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि ये डेजर्ट टेम्पल है। और चेस्ट से मुझे यहाँ पे एक बुक मिल चुकी थी जिसमें ब्लास्ट प्रोटेक्शन 4 लगी हुई थी। और दूसरी चेस्ट से मुझे यहाँ पे एक और बुक मिल चुकी थी जिसमें सिल्क टच लगी हुई थी, ये भी अच्छी बुक थी। और यहाँ पे मुझे कुछ एमराल्ड भी मिल चुके थे, सिर्फ एक ही मिला था। और बाकी दोनों चेस्टों में सिर्फ कूड़ा ही था, जिनको चुरा के मैं सीधा आगे बढ़ गया।
और उसके बाद मुझे यहाँ पे एक रुइंड पोर्टल मिला, जिसमें से मुझे कुछ ऑब्सिडियन मिल चुके थे और थोड़ा बहुत गोल्ड मिल चुका था, जिसको चुराने के बाद इन छोटे छोटे जानवरों ने बहुत परेशान किया मेरे को। और फाइनली मैंने इसको मार के इसका रूप धारण कर लिया, लेकिन इनमें भी जान बहुत ही कम थी, लेकिन उछल कूद बहुत मचाते हैं। और उसके बाद मैं दोबारा से हॉर्स बन के सीधा आगे बढ़ गया। और उसके बाद मुझे यहाँ पे एक मधुमक्खी मिली, यानी कि अब हमें इलाइट्रा की भी कोई ज़रूरत नहीं है। और अब मैं उड़ने लायक बन चुका था, यानी कि अब अपना काम बहुत ही आसानी से होने वाले थे। तो बस अब पंछी बनूं, उड़ता फिरूं। और उसके बाद मैंने उड़ने का थोड़ा सा मजा लिया। और बगल में मुझे यहाँ पे एक डेजर्ट टेम्पल मिल रहा था, तो साथ ही साथ इसको भी लूट लेते हैं। और थोड़ी सी मार पिटाई करने के बाद मैंने इस चेस्ट को ओपन किया, जिसमें से मुझे सिर्फ कूड़ा ही मिला। और दूसरी चेस्ट में से कुछ आयरन मिला, फिर से कूड़ा मिला। और चौथी चेस्ट से मुझे यहाँ पे इंचेंटेड गोल्डन एप्पल मिल चुका था, जिसको मैंने जल्दी से अपनी जेब में भर लिया और सीधा आगे बढ़ गया। और काफ़ी देर उड़ने के बाद फाइनली मुझे यहाँ पे एक और रुइंड पोर्टल मिला, जिसमें से मुझे कुछ ठीक ठाक सा सामान मिल चुका था। और उसके बाद मैंने अपने गोल्ड ब्लॉक्स को कलेक्ट किया और इस बार गोल्ड ब्लॉक्स मेरे हाथों में आ चुके थे। और उसके बाद मैंने उड़ने का काम फिर से चालू किया। और काफ़ी देर भटकने के बाद फाइनली मुझे यहाँ पे एक जंगल बायोम मिली, लेकिन उससे पहले नींद लेना जरूरी है। और थोड़ा सा आगे चलने के बाद मुझे यहाँ पे कुछ पैरेट मिले, जिनको मारने के बाद मैं भी एक पैरेट बन गया। मारा मैंने नीला था, बन मैं लाल गया। मस्त ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है। लेकिन हमारे पोपट भाई की थोड़ी कम एचपी थी। और ये नज़ारा मैंने पहली बार देखा है, दो दो बेबी, क्या बोलते हैं इनको, टाइगर <laughs> जो भी है, कुछ और बोलते हैं। उसके बाद मैं भी टाइगर बन गया, हम तो टाइगर ही बोलेंगे। वैसे क्या नाम था इसका। और काफी देर भटकने के बाद मुझे यहाँ पे एक जंगल पिरामिड मिला, जिसमें थोड़ी बहुत तबाही मचाने के बाद कूड़ा मिला। और इनके नकली ट्रैप हमें कुछ नहीं कर पाते कभी। और इस चेस्ट में थोड़ा सा गोल्ड था, जिसको चुरा के मैं सीधा आगे बढ़ गया। और एक्सप्लोर करते करते मैं काफी ज्यादा थक चुका था, तो उसके बाद मैं उड़ते उड़ते अपने घर चलाया। और उसके बाद मैंने अपने आयरन को स्मेल्ट किया, जिससे मैंने अपने लिए एक एनविल बनाया। और उसके बाद अपने बो पे फ्लेम लगाई, क्योंकि अब बारी थी नेदर में जाने की। और उसके बाद मैंने अपने अंकल जी से थोड़े से एरोज खरीदे। और उसके बाद मैं सीधा निकल गया ऑब्सीडियन कलेक्ट करने के लिए। और अगले दिन मैंने सिर्फ काफी सारी फार्मिंग करी और उसके बाद सीधा निकल गया नेदर के लिए। और अब हमारा हॉर्स नेदर में आ चुका था, जहाँ से मैंने थोड़ा बहुत गोल्ड कलेक्ट किया, थोड़ा बहुत क्वार्ट्ज कलेक्ट किया। लेकिन ये पिगलिन भैया हमसे मजे लेने के इरादे में थे, जिनको मारने के बाद मैं सीधा घर चलाया। गोल्डन बूट्स रह गए थे। और उसके बाद मैंने अपने लिए गोल्डन बूट्स बनाए और दोबारा से चला गया नेदर में। और इस बार हमारे गोलम भैया आए नेदर में। और तुम्हें किसने नेदर में बुलाया है? और उसके बाद मैं पिगलिन भैया को मारने के बाद पिगलिन भैया बन गया, लेकिन इनकी हेल्थ पता नहीं कम क्यों थी। तो उसके बाद मैंने काफी सारा क्रिम्सन वुड कलेक्ट किया और सीधा आगे बढ़ गया। और काफी देर भटकने के बाद मुझे यहाँ पे एक लावा पूल मिला, जिसको पार करने के लिए इससे बेस्ट कोई ऑप्शन ही नहीं था। और उसके बाद मैंने घास को मार के बहुत बड़ी गलती करी, इनका रूप कुछ अच्छा नहीं है। और उसके बाद मुझे यहाँ पे कुछ बोन ब्लॉक्स भी मिल चुके थे, जिनको चुरा के मैं सीधा आगे बढ़ गया। और थोड़ा सा आगे चलने के बाद मुझे यहाँ पे एक रुइंड पोर्टल मिला, जिसमें से मुझे घंटा मिला। और उसके बाद मुझे फाइनली यहाँ पे नेदर फोर्ट्रेस भी मिल चुकी थी, जिसमें जाने का मेरा कोई इरादा नहीं था क्योंकि मेरी जेब भर चुकी थी। तो उसके बाद मैं सीधा अपने घर की तरफ आगे बढ़ गया और अगले दिन मैंने सिर्फ यहाँ पे फार्मिंग करी, जिससे मुझे काफी सारा वीट मिल चुका था, जिसको बेचने के बाद मुझे सिर्फ यहाँ पे 11 ही एमरल्ड मिले। इनके दाम कुछ ज्यादा ही महंगे हो गए हैं। और इतने दिनों से मैं सिर्फ घर के बाहर ही सो रहा था क्योंकि मेरे पास घर ही नहीं था। तो अब बारी थी अपने लिए एक घर बनाने की। तो अब हमारा नेक्स्ट टारगेट था कि अपने लिए एक घर बनाया जाए। तो उसके बाद मैंने काफी सारा सामान जमा किया और चालू किया अपने लिए एक सुंदर सा घर बनाना। और काफी दिनों की मेहनत के बाद फाइनली हमारा सुंदर सा घर बन के रेडी हो चुका था। और अब बारी थी अपने अंकलों को अपने घर में लाने की। तो उसके बाद मैं सीधा चला गया अपने अंकलों को अपने घर लाने के लिए, लाना ही पड़ेगा, मजबूरी है। तो काफी दिनों की मेहनत के बाद हमारे पास काफी सारे विलेजर्स आ चुके थे, लेकिन बेचने के लिए हमारे पास कुछ भी सामान नहीं था। तो उसके बाद कुछ दिन तक मैंने सिर्फ फार्मिंग करी, जिनको बेचने के बाद मेरे पास काफी सारा एमरल्ड आ चुका था। तो उसके बाद मैंने सोचा क्यों ना अपने लिए एक डायमंड का आर्मर बनाया जाए। तो उसके बाद मैं सीधा चला गया डायमंड माइनिंग के लिए।
और काफ़ी दिनों की मेहनत के बाद मेरे पास काफ़ी सारा डायमंड आ चुका था। और ये कहाँ से आ गए हमारे स्विमिंग पूल में बे? चलो कोई नहीं, नहाने का मजा ले रहे हैं, लेने देते हैं। तो उसके बाद मैंने अपने लिए एक डायमंड का आर्मर बनाया और अपने आप को फुल्ली डायमंड में कवर कर लिया। और अब वो टाइम आ चुका था कि अब मैं वीदर और एंडर ड्रैगन को पछाड़ना था। तो उसके बाद मैं सीधा चला गया नेदर के लिए और नेदर फोर्ट्रेस में जाके मुझे लानी थी काफी सारी ब्लेज रॉड। और नेदर फोर्ट्रेस में घुसते ही मुझे यहाँ पे एक ब्लेज स्पॉनर भी मिल चुका था और ब्लेजेस को मारने के बाद मैं भी ब्लेज बन गया। और अब मुझे जलने की भी कोई टेंशन नहीं थी। तो आराम से फाइट करते करते मेरे पास यहाँ पे काफी सारी ब्लेज रॉड आ चुकी थी। और अब बारी थी इस नेदर फोर्ट्रेस को एक्सप्लोर करने की। और पूरे नेदर फोर्ट्रेस में मुझे कुछ नहीं मिला। भाई साहब कैसी नेदर फोर्ट्रेस है यार, एक चेस्ट नहीं थी। और उसके बाद मैं उड़ते उड़ते अपने घर चलाया। तो एंडरपर्ल लेने के लिए हमें अपने क्लेरिक अंकल को मैक्स करना था, लेकिन हमारे पास एमरल्ड की बहुत ही ज़्यादा कमी थी। तो उसके बाद मैंने शुगर केन की काफ़ी ज़्यादा फार्मिंग करी, काफ़ी सारा वीट कलेक्ट किया, जिसको बेचने के बाद मेरे पास काफ़ी सारा एमरल्ड आ चुका था। और पेपर भी मैंने बेच दिए, जिससे मेरे पास और भी काफ़ी सारा एमरल्ड आ चुके थे, जिनको बेचने के बाद हमारे क्लेरिक अंकल थोड़े बहुत मैक्स हो चुके थे। मैक्स तो हो चुके थे, लेकिन एंडरपर्ल खरीदने के लिए हमारे पास एमरल्ड ही नहीं बचे थे। तो दोबारा से मुझे वही काम करना पड़ा।
2,000 years later.
और काफ़ी दिनों की मेहनत के बाद फाइनली मैंने अपने क्लेरिक अंकल से एंडरपर्ल खरीदी, पर इन्होंने सिर्फ हमें 12 ही दी और मैं रिस्क लेना बिल्कुल नहीं चाहता था, तो हमें थोड़ी बहुत और खरीदनी पड़ेंगी, लेकिन ये अभी आउट ऑफ स्टॉक हो चुके थे। तो मैंने सोचा क्यों ना जब तक वीदर को मारा जाए, लेकिन उसके लिए हमें चाहिए थी लूटिंग 3 की स्वाड। पहले यहाँ पे एक जना था, अब दोनों जना एक साथ मजे ले रहे हैं। तो लूटिंग 3 की बुक लेने के लिए हमें अपने विलेजर से काफी देर तोड़फोड़ करनी पड़ेगी। और काफी दिनों की मेहनत के बाद हमारे एक विलेजर ने हमें बुक दी, वो भी लूटिंग 1 की, यानी कि मैं 4 लूटिंग 1 से लूटिंग 3 की बुक बना सकता था। और बुक खरीदने के लिए मेरे पास बिल्कुल भी एमरल्ड नहीं थे। और उसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा हक दिया, क्यों करता हूँ मैं ऐसी चीजें। तो अब मुझे फिर से थोड़ा एमरल्ड खरीदना पड़ेगा। और काफी दिनों की मेहनत के बाद फाइनली मेरे पास एमरल्ड आ चुका था, जिससे मैंने अपने लिए लूटिंग 1 की 4 बुक खरीदी, जिनको कंबाइन करके मैंने अपने लिए एक लूटिंग 3 की बुक बनाई, जिसको मैंने अपनी स्वाड पे लगा लिया। और मुझे एक स्माइट 4 की भी बुक मिली थी, जिसको भी मैंने अपनी स्वाड पे लगा लिया। और अब मेरी स्वाड पे लूटिंग 3 और स्माइट 4 की बुक आ चुकी थी, जो कि हमें वीदर से लड़ने में काफी ज्यादा हेल्प करने वाली थी। और बचे हुए एमरल्ड से मैंने अपने क्लेरिक अंकल से थोड़ी एंडर पर्ल्स और खरीदी, जिससे मैंने अपने लिए आई ऑफ एंडर बनाई। और उसके बाद सीधा निकल गया नेदर फोर्ट्रेस के लिए। और काफी देर मार पिटाई करने के बाद फाइनली मुझे अपना पहला वीदर हेड मिला।
2,000 years later.
और काफ़ी दिनों की मेहनत के बाद फाइनली मेरे पास यहाँ पे 3 वीदर हेड आ चुके थे। तो अब बारी थी वीदर को स्पॉन कराने की। तो उसके बाद मैं सीधा अपने घर चला आया और वीदर को मैं स्पॉन कराने वाला था बेडरॉक के ऊपर। तो उसके बाद मैं सीधा चला गया वीदर से फाइट करने के लिए। और इस बार तो मेरे पास इंचेंटेड गोल्डन एप्पल भी था। तो इस बार तो वीदर की और वीदर ने जाते जाते हमें डायमंड भी दिखा दिए थे, जिनको माइन करके सीधा मैं अपने घर चलाया। और उसके बाद मैंने अपने लिए एक बीकन बनाया और ब्लॉक की हमारे पास बहुत ही ज़्यादा कमी थी तो मैं सिर्फ यहाँ पे एक ही लेयर बना पाया। और हमारा बीकन भी अब एक्टिवेट हो चुका था और अब मैं वीदर भी बन चुका था। वीदर बन के उड़ने के तो अलग ही मजे हैं, खौफ रहता हमारा। लेकिन अभी भी हमने एंडर ड्रैगन को मारा नहीं था। तो अब बारी थी एंडर ड्रैगन को कूटने की। तो उसके बाद मैं सीधा निकल गया स्ट्रॉन्ग होल्ड की तलाश में। और काफी देर छानबीन करने के बाद फाइनली मुझे यहाँ पे स्ट्रॉन्ग होल्ड मिल चुका था और हमारी एंट्री भी एकदम परफेक्ट लोकेशन पे हुई। और उसके बाद मैं अपने पोर्टल को एक्टिवेट करके सीधा निकल गया एंड वर्ल्ड के लिए। और इस बार मैं फाइट करने वाला था वीदर बन के। और इस फाइट के तो कुछ को मार दिया। और इस बार तो मैंने ऊपर से मारा है, हर बार नीचे से मारते थे। और उसके बाद मैं एक्सपी लूट के सीधा अपने घर चलाया। और अब मैं फाइनली एंडर ड्रैगन भी बन चुका था। और ये एंडर ड्रैगन इतना बड़ा है, अपने फ्रेम में भी नहीं आ रहा है। लेकिन कुछ भी कहो, एंडर ड्रैगन बन के कुछ अलग ही मजे आते हैं। और बाकी बचे हुए दिन मैंने उड़ने में बिता दिए। तो अब फाइनली हमने कंप्लीट कर लिए अपने 100 डेज, वो भी एक इच्छाधारी नागिन बनकर।
तो होपफुली आपने इस एपिसोड को एंजॉय किया होगा। तो मिलते हैं अगली एपिसोड में, तब तक के लिए गुड बाय।